Hey guys, welcome back to my channel crzyart. तो आज हम करेंगे eco printing. Eco printing के बहुत सारे मेथड्स हैं, लेकिन आज जो हम मेथड यूज़ करेंगे वो है eco printing with hammer. तो eco printing हम fabric पे कर सकते हैं और पेपर पे भी कर सकते हैं। तो हम करेंगे shirt पे eco printing. पहले हमने पॉलीथीन शीट जो है वो shirt के मिड में इंसर्ट कर दी है, ताकि जो भी हम डिज़ाइन क्रिएट करें लीव्स का, वो लीव्स का जो जूस निकलेगा वो बैक साइड पे shirt के कहीं मतलब स्टेन वगैरह ना लग जाए। तो इसलिए हमने वो पॉलीथीन शीट ऐड की है। तो अब हम इसके shirt के ऊपर जो है काफ़ी ज़्यादा लीव्स रख देंगे, जो भी हमें डिज़ाइन चाहिए, कोई भी लीव्स किसी भी डिज़ाइन का हम लीव रख सकते हैं। तो अब हम इन लीव्स के ऊपर एक और पॉलीथीन शीट जो है वो रखेंगे। तो ये इसीलिए रखेंगे ताकि ये जो हमारा डिज़ाइन है, अब हमने hammer से करना है, तो hammer से कोई भी डिज़ाइन कहीं लीव्स जो हैं वो मूव करके किसी दूसरी जगह ना चला जाए। तो अब देखें हम वो पॉलीथीन शीट के ऊपर hammer करेंगे। तो अब हमने जो लीव्स हैं इनके अच्छी तरह इनके ऊपर hammer करना है ताकि सारे लीव्स का डिज़ाइन shirt पे क्रिएट हो जाए। तो अब हम लीव्स के ऊपर अच्छी तरह hammer करेंगे। तो गाइस, अगर आपको कोई वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक किया करें, शेयर करें अपने दोस्तों से, अपनी फैमिली के साथ, और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब करना मत भूलना। और मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो ये देखें हमारी eco printing तकरीबन हो चुकी है। अब हम ये पॉलीथीन शीट को हटाएंगे और जो भी जो लीव्स वगैरह रह गए हैं उनको अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। तो सारे रिमेनिंग लीव्स को उतारने के बाद अच्छी तरह से देखेंगे कि कोई लीव्स रह तो नहीं गया। उनको अच्छी तरह से shirt को साफ़ करेंगे। तो फिर इस shirt को हम पहले ड्राई करेंगे, तो बाकी का प्रोसेस बाद में देखते हैं। तो ये देखें हमारी जो shirt है वो ड्राई हो चुकी है। तो अब हम तो अब हम इस डिज़ाइन को सॉलिड करने के लिए कुछ प्रोसेस करेंगे। पहले हम वाटर लेंगे अब मुनासिब, जिसमें shirt जो है ना वो अच्छी तरह से भीग जाए। तो इसमें हम ऐड करेंगे विनीगर।
विनीगर से ये होगा कि जो shirt पे हमने लीव्स का डिज़ाइन क्रिएट की वो एकदम सॉलिड हो जाए। तो इसीलिए अब हम ये प्रोसेस कर रहे हैं। हमने इसमें विनीगर डाल दिया है। <clears throat> अब हम इसको मिक्स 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 करेंगे। तो मिक्स करने के बाद अब हम इसमें shirt ऐड कर देंगे। विनीगर में shirt ऐड करने के बाद इस shirt को अच्छी तरह विनीगर लगाएंगे ताकि ये जो हमारा डिज़ाइन है वो अच्छी तरह से सॉलिड हो जाए और दोबारा फिर धोने से, वॉश करने से ये उतरे ना। तो इसीलिए हम यही प्रोसेस यूज़ कर रहे हैं। तो अब हम इसको अच्छी तरह से हल करेंगे इसमें विनीगर में। तो फिर हम इसको वन एन आवर इसमें भीगा रहने देंगे। तो फिर मिलते हैं आफ्टर वन एन आवर। तो गाइस वन एन आवर हो चुका है। तो अब हम इसको इस विनीगर से निकालेंगे। तो अच्छी तरह से पानी को निकाल लेंगे। तो ये हमारी जो eco printing है इसका प्रोसेस हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो अब देखें हमने इसको हैंग कर दिया है। तो आप देख सकते हैं और हमें कमेंट में बताएं कि ये shirt कैसी लगी। हमारी अगर eco printing अच्छी लगी है तो please like share and subscribe ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।